रोहन और नेहा के बीच का रिश्ता एक बड़े शहर में उभर आया। दोनों के लिए यह पहली मुलाकात थी, लेकिन उनकी अंदर कुछ खास महसूस हो रहा था। रोहन एक कामयाब बिजनेसमैन थे जबकि नेहा एक प्रमुख आर्टिस्ट थी। दोनों की अलग अलग दुनिया थी, लेकिन वे एक दूसरे के साथ जुड़े होने के लिए तैयार थे। रोमांटिक मौसम बना रहा था और रोहन ने नेहा को एक शानदार रेस्टोरेंट में रात का खाना खिलाया। उनकी बातचीत और मुस्कानें व्याकुलता भरी थी। वे एक दूसरे की कहानियों को सुनने में खो गए और समय की गति धीमी हो गई। रोहन ने नेहा के हाथ पकड़े और उसे अपने दिल की बातें बताने का साहस किया। नेहा, तुम मेरे लिए एक ख्वाब हो, रोहन ने कहा। तुम्हारी हर मुस्कान मेरे दिल को छू जाती है और तुम्हारे आसपास रहने का एहसास मेरी रोशनी बढ़ाता है। क्या तुम मेरे साथ चलोगी? नेहा ने रोहन के आंखों में अपने आप को देखा और उसका दिल धड़कने लगा। वह जवाब देने से पहले एक संवेदनशील मुस्कान दिखाई दी। हाँ रोहन, मैं तुम्हारे साथ चलूंगी। तुम्हारी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए मैं यहाँ हूँ। दोनों ने एक दूसरे के आंचल में हाथ डाले और रेस्टोरेंट से बाहर निकले। उन्होंने रोमांटिक सैर पर जाकर दिन भर अच्छी तरह से बिताया। वे एक दूसरे के करीब होते गए और प्यार की अद्भुत भावना से भरे हुए थे। एक दिन रोहन और नेहा एक पहाड़ी पर घूमने गए। वहां पर्वतीय दृश्य ने उन्हें आकर्षित किया और उनकी आत्मा को शांति मिली। वे दूसरे दिन वहीं शांतिपूर्ण स्थान चुनने का फैसला करते हैं। उन्होंने एक छोटे से गोल मकान की खरीद की और वहां अपनी दूसरी जिंदगी शुरू की। रोहन और नेहा की एक अपार प्रेम कहानी थी जो प्यार, सम्मान और विश्वास पर आधारित थी। उन्होंने एक दूसरे के सपनों को एक साथ पूरा किया और अपने रिश्ते को मजबूती से जोड़ा। वे हमेशा एक दूसरे के साथ हंसते, रोते, गाते और जीने का आनंद लेते रहे। उनकी प्रेम कहानी एक आदर्श संबंध का प्रतीक बन गई और उन्होंने सभी को यह सिखाया कि प्यार सच्चा होता है और जब दो लोग दूसरे के साथ होते हैं तो संभव होता है कि वे अद्वितीय और अविस्मरणीय एक रिश्ता बना सकते हैं।